मित्रों, ये कॉन्क्लेव में क्या होगा? एग्जीबिशन होगी, दोस्ती होगी, नेटवर्क होगा, जान पहचान होगा, आइडिया एक्सचेंज होगा, ह्यूमैनिटीज की भी लोग आएंगे, साइंस के लोग आएंगे, टेक्नोलॉजी के लोग आएंगे, प्रैक्टिकल इशू। मित्रों, जब तक हमारी सोच में हम क्यों काम कर रहे हैं और किसके लिए काम कर रहे हैं, जब तक poorest of the poor will not be our target. ये रिसर्च के उद्देश्य क्या है? साइटेशन। आज मैं बधाई देता हूं IIT Guwahati को, देश की नंबर 2 इंस्टीट्यूट बन गया with improving QS ranking for citation. लेकिन मैं उस साइटेशन को, अरे वो, वो बाद में कर रहा, मैं अगले बार आऊंगा उस साइटेशन से कितने चीज कमर्शियलाइज हुआ तब जाके मैं आपको प्रशंसा करूंगा। मैं ये बुद्धि, मैं सामान्य, I am not a student of science, I am a student of public policy. मेरे मन में व्यग्रता है, मेरे मन में चिंता है कि मेरे राज्य की, मेरे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स की गरीब की गरीब आदमी कैसे इस टेक्नोलॉजी नेटवर्क की बेनिफिट पाएगा। आपकी इनोवेशन, आपकी एंटरप्रेन्योरशिप कैसे एक स्केलेबल स्टेज तक आएगा, ये इसीलिए हम ये कॉन्क्लेव करवा रहे हैं। आज देखो, मैं दो चीज कह रहा हूं, क्या क्या चीज है, मैं जितना समझता हूं इतना। राजनीति को और बुद्धि को अपने कैपेसिटी से ज्यादा, ज्यादा नहीं चलाना चाहिए, गड़बड़ हो जाएगा। इसलिए मैं जितना पढ़ा हूं उतना कहूं, मैं अच्छा विद्यार्थी नहीं हूं, लेकिन मैं जितना जानता हूं उतना कहूंगा। सर्वादा ने कहा कि पेट्रोलियम विभाग से 50,000 करोड़ रुपया की हमने काम करने, 50,000 नहीं 1 लाख करोड़ रुपया। मोदी जी आने के बाद भारत सरकार ने नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट नहीं, केवल Assam में, केवल Assam में Numaligarh refinery, oil India, ONGC, Indradhanush pipeline, Indian Oil Corporation, refinery capacity upgradation, ये सब मिला के 1 लाख करोड़ रुपया की कैपिटल इन्वेस्टमेंट Assam में हो रहा है। आज प्रधानमंत्री जी रेलवे नेटवर्क, उड़ान के माध्यम से airport network, air network connectivity, railway connectivity, air connectivity, road connectivity, internet के माध्यम में ई कनेक्टिविटी और वाटरवेज में वाटर कनेक्टिविटी, पांच पांच प्रकार की कनेक्टिविटी लॉजिस्टिक ईज आज डेवलप कर रहे हैं। गति शक्ति में 6-7 लाख करोड़ रुपया की इन्वेस्टमेंट देश में हो रहा है, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट भी उसमें से पीछे नहीं है। ये मोनेटाइज कैसे होगा, ये लोकल इकोनॉमी में कैसे जुड़ेगा, यही है चैलेंज। आपकी रिसर्च, यहां की समस्या। और मैं अंत में इतना ही कह के समाप्त करूंगा। आज मित्रों, सरकार सिर्फ 75 सालों में, किसी ने कहा जिन लोगों के हाथ में पहले शासन रहा उन्होंने पहले बार तो आजादी की गुडविल में आशीर्वाद ले लिए, दूसरे बार कहे कि देश में पोस्ट ऑफिस लाया जाएगा, एक 5 साल चला गया। फिर तीसरे इलेक्शन में कहेंगे पोस्ट ऑफिस में एक इनलैंड लेटर रहेगा, एक पोस्ट कार्ड रहेगा, तीसरा चुनाव चला गया। चौथे में कहा एक डिब्बा भी रहेगा, पोस्ट बॉक्स बनेगा उसका नाम। तब तक ना पोस्ट ऑफिस, ना इनलैंड लेटर, ना पोस्ट कार्ड, ना डिब्बा। डिब्बा में 4 चुनाव। मित्रों, इस देश इसको इंतजार नहीं कर सकता है। देश की नौजवान उसमें इंपेशेंस हो गया। इसलिए Assam में नौजवानों के अंदर हलचल हुई। नौजवान अभी उस मूड पे नहीं है। हमने तय किया नवंबर महीने में रिसर्च कॉन्क्लेव किया जाएगा। आज प्रधानमंत्री जी देश की एनईपी बनाते हुए विशेष प्रकार की टैक्स रिबेट दिए कॉरपोरेट वॉल के लिए, इंडिविजुअल डोनर के लिए कि आप जिस इंस्टीट्यूट में पढ़े हो उस इंस्टीट्यूट में आप इन्वेस्ट करो। लेकिन आज Assam ने पिछले इसी महीने में मई 7 will be known as a landmark day in the public policy governance model of this country. Mark करिए मेरे बात को। एक राज्य 550 करोड़ रुपया खर्चा करने की कल्पना कर पाए कि मैं आईआईटी, मैंने किसी को पूछा कि भाई हमारे इतने बड़े देश में इतने बड़े वैज्ञानिक रहे, इतने लोग रहे, एक वैक्सीन क्यों आया बायो, बायोटेक वाला, भारत बायोटेक वाला, दुनिया में इतने क्यों वैक्सीन आए? उन्होंने कहा कि क्यों, उनके वहां रिसर्च अच्छा है, हमारे वहां भी रिसर्च है। उन्होंने कहा हमारे नेटवर्क नहीं है। आज एक इतिहास हमने रचा है मेडिकल क्षेत्र में, हेल्थ सेक्टर में। आईआईटी, राइटली किसी वक्ता ने कहा ये जो नेटवर्क होगा, medical practice and health care is no more only limited up to medicine. Now it's issue of technology, issue of management practice. तो एजुकेशन इंस्टीट्यूट से इससे बढ़िया चीज कुछ नहीं हो सकता है। आज ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से मॉडर्ना निकली है।